वेल्कम बाक तू माँ चानल इंडियन गरल इन यूरोप अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं कर रहा है बेल आइकन नहीं दबाया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन दबा लीजिए ताकि मैं जो भी नए वीडियो बना हूँ आपको नोटिफिकेशन मि आप मेरे A-B वीडियो मिंस ना करें तो ये था ये है रिだ रिए पाट में मैंने आपको बताया था रजिस्ट्रेशन की तो आपके पास ऊपर फ्लैश हो रहा होगा, आप ये वीडियो देख सकते हैं और इसके बाद फिर ये वीडियो देखिए जिसमें मैं आपको आज बताने वाली हूँ इवीडियो मैं मैंने आपको बताया था address registration की process, address registration कैसे करो, कहां पर करो and all that इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको बताऊंगी रेसिडेंट परमिट की तो स्टार्ट करते हैं और अगर आपने पुराना वीडियो नहीं देखा है तो देख लेजे क्योंकि यह आपको हेल्प करेगा जब आप जर्मनी में आओगे और आपको नहीं पता होगा कि आपको कहा जाना चाहिए स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहली बार जो रेसिडेंट कार यह रेसिडेंट परमिट होती है यह बहुत इंपोर्टन डॉक्यमेंट होता है जर्मनी के लिए यह एक लीगल डॉक्यमेंट या पहले आपको अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा जो भी लोकल आपके सिटी का ओपस होगा जर्ण जर्ण ऑफिस या राथ हाउ जो मैंने आपको तुराने वीडियो में बताया है तो आपको वहां पर अपॉइंटमेंट मिलेगा अपॉइंटमेंट जर्ली आपका जो भी वीजा एक्सपाइर होने वाला हो उसके एक महीने पहले मिलता है तो या तो आपको तीन महीने का वीजा मिल रहा होगा आपके पास या फिर आपके पास शे महीने का वीजा होगा तो जब भी वो एक्सपायर होने वाला होगा उसके एक महीने पहले का आपको एपोइंटमेंट लेना पड़ेगा एक महीने पहले का आपको अपॉइन्मेंट मेलेगा जन्री उसके बाद मैं आपको बताती हूँ आपको कुछ सर्टिफिकेट या कुछ डॉकिमेंट आपके देने पड़ेंगे इसके लिए तो यह डिपेंड करेगा कि आप किस वीजा पर आए हो अगर आप जॉब सीचिंग जो उसके लिए दूसर स्चिफिकेट ओगे इस यू आर कमिंग बिच स्टुडेट वीजा तो इसके लिए कुछ अलग होंगे अगर आप कोई पास वर्फ परमिट है और आप यहां जॉब कर रहे हो तो इसके लिए लग है तो आपको यह वो डॉक्यमेंट लिए बता आपको पोस्ट करेंगे कि आपका जो रसेडेंट कार्ड है वो आ गया है और आपके कलेक्ट कर लो उसमें वो टायिंग्स देंगे आपको उस टाइमिंग्स में जाओगे आप और आप वो कलेक्ट कर सकते हो करने की जो जो रेसिडेंट कार्ड की फीज है वो मैं आपको बता देती हो वो एप्रॉक्सिमेटली हंड्रेड यूरो होती है परपरसर के लिए तो हंड्रेड यूरो की लगभग आपको देने पड़ेंगे जब आप करने जाओगे वो आप कब तक यहां पर रह सकते हो उसका वैलिटी होगी तो घर वीजा तो वो पर्टिकुलर्र कार्ड आपको हर जगे दिखाना पड़ेगा आप जहां भी जाओगे अगर आप लोगल ट्रावल कर रहे तो भी आप इंडिया जारे हो इंडिया से यहां वापस आरे हो तो भी क् कि अब तक आपका वीजा वालिट है वो दिखाएगा तो वो तीन साल चार साल पांट साल डिपेंड करेगा कि आपका जो वर्क परमिज है या अगर स्टुडेंट लाइज के आरे वे तो डिपेंड करेगा आपके वीजा के ऊपर तो इस इस अबाउट बहुत बहुत जादा जाने के लिए तो वह एप्लाइ करना सबसे इंपर्डेंट है और उसके लिए आपको वह जो एड्रीस्ट्रेशन का पेपर है वह बहुत लेगे जाना पड़ेगा तो वह ज़ूर लेकर चली जाए पुराना वीदियो नहीं देखा है तो देख लीजिए और या आइधिम उ about resident card, आप ये वीडियो देखके आप इसली resident card को अपलाय कर सकते हैं, अगर कुछ भी problem आती है, तो comment करके मुझे बताईए, अगर आपको कुछ clear में हुआ हो, और ये totally मेरे experience के basis पर है, तो हो सकता है, मैं किसी चीजों में थोड़ा बात गलत भी हो सकते हैं, I'm not God, तो अगर comment me below and yeah, for now I think आपको clear हो गया होगा, अभी तक subscribe नहीं किया है, बेल आइकन नहीं दबाया, तो दबादो प्लीज, अब तो बहुत हो गया या, दबादो और अपने family और friends को जरू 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 शेयर करो, क्योंकि इसके बाद आएगा entertaining video,